अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. मैं हूं जहाँ आरा, उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ चने की Sprout की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। अगर मेरी रेसिपी को फॉलो करके बनाएंगी आपका Sprout बिल्कुल इसी तरह से बनकर तैयार होगा, बिल्कुल भी चिपचिपे नहीं बनेंगे और ना ही इसमें स्मेल आने वाला है। सिर्फ एक दिन के अंदर आपका Sprout बनकर तैयार हो जाएगा। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने मिक्सिंग बोल ले लिया है। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ Kala Chana. बिल्कुल इसी टिप्स को फॉलो करके आप कोई भी चने से Sprout बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम चने को अच्छी तरह से पानी से साफ़ कर लेंगे। उसके बाद हमें चने के ऊपर तक पानी रखना है, यानी दो गुना हमें पानी डालना है क्योंकि चना फूलता है। तो इसे मैं 12 घंटे के लिए इसी तरह से छोड़ दूंगी फूलने के लिए। तो यहाँ पर देखिए 12 घंटे के बाद हमारा चना किस तरह से फूलकर साइज़ में डबल हो चुका है। अब मैंने इसे पानी से अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। अब हमें क्या करना है, इस पानी को छान लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक छलनी लिया है जिस पर मैं इस तरह से चने को छान ली हूँ। अब मैं क्या करूँगी, और एक मैं स्टील का छलनी लूँगी जिस पर हम थोड़ा सा चना डाल देंगे, क्योंकि मैं यहाँ पर एक साथ ही चने को Sprout नहीं करूँगी। दो मैं यहाँ पर इस तरह से टू पार्ट कर देती हूँ, यानी मैंने दो जगहों पर इस तरह चने को फैला कर रख लिया है। अब हमें क्या करना है, Sprout बनाना है। उसके लिए हमें क्या करना है, एक कॉटन कपड़ा लेना है। मैंने यहाँ पर रुमाल लिया है जिसे मैं पानी से अच्छी तरह से साफ़ करके स्क्वीज़ कर ली हूँ। अब हमें उस रुमाल को इस तरह से खोल कर चने के ऊपर डाल देना है। Sprout बनाने के लिए मैंने यहाँ पर छलनी का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पर सिंपल सा कोई भी कॉटन कपड़ा ले लें, उसमें चने को डालकर अच्छी तरह से एक पोटला बना लें और उसे लटका दें कहीं पर भी, उससे भी आपका जो है Sprout बहुत ही अच्छी तरह से निकलेगा। तो स्टील के छलनी पर मैंने जो चना रखा था उसमें उसी तरह से मैंने रुमाल को भिगोकर स्क्वीज़ करके रख लिया है। उसी तरह से मैं इस पर भी उसी तरह से रख लेती हूँ और इसे मैं इसी तरह से छोड़ दूंगी 8 से 10 घंटे के लिए। उसके बाद मैं इसे हटाकर आप लोगों को दिखाऊंगी। 8 से 10 घंटे में आपका Sprout कितना निकलता है आप देखिए। तो यहाँ पर देखिए 8 घंटा हो चुका है और Sprout देखिए ज़्यादा नहीं खुला है, लेकिन थोड़ा थोड़ा सा निकल चुका है और जाली से भी नीचे आ चुका है। आप मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखाऊंगी, छोटा छोटा सा आपको यहाँ पर दिख रहा होगा किस तरह से वो निकल चुका है। इसी तरह से हम बिल्कुल इसे छोड़ देंगे और 8 से 10 घंटे के लिए। उसके बाद देखिएगा हमारा Sprout बिल्कुल बनकर तैयार हो जाएगा। लेकिन हमें यहाँ पर और एक बार क्या करना है, इसके ऊपर थोड़ा सा पानी छिड़केंगे। उसके बाद उसी तरह से रुमाल को भी हम और एक बार पानी से अच्छी तरह से साफ़ करके स्क्वीज़ करके फिर से हमें दोबारा उसके ऊपर रखेंगे। बिल्कुल वही सेम प्रोसेस करेंगे। 8 घंटे के बाद चना थोड़ा सा ड्राई हो जाता है, उसके लिए हमें यहाँ पर पानी छिड़कना होता है और साथ ही रुमाल को भी उसी तरह से भिगो कर रखना होता है। इससे क्या है ना, हमारा चने में मॉइस्चर बचेगा और साथ ही Sprout बहुत ही अच्छी तरह से खिलकर बनेगा। तो इसी तरह से मैं फिर से इसे रख देती हूँ बारह घंटे के लिए। उसके बाद देखिएगा इसका फाइनल लुक, Sprout कितनी अच्छी तरह से बनकर तैयार होगा और खाने में भी बहुत ही मज़ेदार का, बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं रहेगा और खिले खिले आपके Sprout बनकर तैयार होंगे।
तो लीजिए फ्रेंड्स, माशाल्लाह से हमारा Sprout बिल्कुल बनकर तैयार है। चने का मैंने यहाँ पर बनाकर तैयार किया है। आप चाहें तो हरे मूंग की भी चने से बनाकर तैयार कर सकते हैं या फिर मोठ से भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो लीजिए अब जो है हमारा चना बिल्कुल खिला खिला बनकर तैयार हुआ है। अब मैं यहाँ पर आप लोगों को दिखा देती हूँ, बिल्कुल जाली के नीचे भी आप देख सकते हैं किस तरह से Sprout निकला है। इस तरह से Sprout बनाकर आप चाहें तो फ्रीज़ में स्टोर करके भी रख सकते हैं। किसी भी एयरटाइट कंटेनर पर 10 दिन से भी ज़्यादा आप चाहें तो फ्रीज़ में स्टोर करके रख सकते हैं। और इसे खाना भी बहुत ही हेल्थ के लिए फ़ायदेमंद होता है। अगर आप डाइट प्लान कर रहे हैं तो इस तरह से बनाकर भी आप स्टोर करके रखें फ्रीज़ में, और इसे आप सुबह सुबह खाली पेट पर भी खा सकते हैं या फिर सैलेड बनाकर भी खा सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार का Sprout सैलेड बनकर तैयार होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल खिले खिले, बिना चिपचिपे और ना ही बिना स्मेल किए हुए इस तरह से आपके Sprout बनकर तैयार होंगे। और देखिए यहाँ पर बिल्कुल 1 इंच का आपका Sprout बनकर तैयार होता है। इस तरह से ज़रूर बनाइए। सच मानिए फ्रेंड्स, आप लोगों को बहुत ही हेल्पफुल होगी अगर मेरी रेसिपी को फॉलो करके बनाएंगे। इसी तरह से आप बहुत सारी हेल्पफुल रेसिपी देखने के लिए और मज़ेदार रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किए तो ज़रूर सब्सक्राइब करते हुए जाइए। साथ में बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा, उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर सबसे पहले पहुंचेगी, आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।